प्रिय भक्तजनों, जहाँ निर्वाह में बाधा आती हो वहाँ झूठ बोलने में कोई दोष नहीं है। स्त्रियों को बस में करने के लिए हंसी दिलग्गी में, विवाह में, वर की प्रशंसा में, जीविका में और जब प्राण पर संकट आए उस समय और गौ और ब्राह्मण के हित में और हिंसा में झूठ बोलना पाप नहीं है। तो आइए इस संदर्भ में राजा बलि और वामन भगवान का हम संवाद आपको बताते हैं, सुनाते हैं और साथ ही शुक्राचार्य ने उनका विरोध किया था कि आप ये साधारण कोई नहीं है, ये छलिया तो विष्णु का अवतार है। तो आइए इसके संदर्भ में आज हम आपको कथा सुनाते हैं कि राजा परीक्षित सुखदेव को सुखदेव जी कह रहे हैं कि हे राजन, तुम्हारा वामन भगवान बोलते हैं कि राजन क्यों न हो, तुम्हारा कुल ही सत्यनिष्ठ और कीर्तिकारी है। वो ये खूब इसका बड़ाई कर रहे हैं राजा बलि का भगवान विष्णु वामन जी। तुम जिस कुल में उत्पन्न हुए हो उसमें ऐसे ही धीर वीर धर्मात्मा और सत्यनिष्ठ राजा उत्पन्न होते आए हैं। पारलौकिक धर्मों के निर्णय करने वाले भृगुवंशी शुक्र इत्यादि और परम शांत स्वभाव वाले आपके वृद्ध पितामह प्रहलाद जी तो इसी कुल के दीपक हैं, जिनकी अक्षय कीर्ति आज क्या सभी दिन सब काल में सब जुगों जुगों में जानी जाएगी। इतिहास साक्षी है कि आज तक इस कुल में ऐसा एक भी राजा नहीं हुआ हो जो सत्व विहीन हो, कृपण हो, स्वीकार करके न देने वाला हो अथवा ब्राह्मण की याचना को पूर्ण न किया हो। अर्थात इस कुल वाले के द्वार पर आकर कोई कभी निराश होकर नहीं लौटा है। हे राजन, आपके कुल में एक से एक बढ़कर और ऐसे ऐसे मनस्वी राजा हो गए हैं जिन्होंने कभी दान के समय में मांगने वाले भिक्षुक से और युद्ध चाहने वाले योद्धा से मुंह नहीं फेरा है। भगवान वामन उनका लगातार बड़ाई कर रहे हैं। दिग्विजय के लिए गदा लेकर अकेले ही समस्त पृथ्वी की परिक्रमा करने वाले प्रतापी राजा हिरण्याक्ष भी तो इसी कुल के वह चमकते हुए सितारे थे कि जिन्होंने अपने सामने युद्ध करने के योग्य किसी योद्धा को न देखा था। जब वे मारे गए थे तब उनके भाई हिरण्यकश्यपु ने विष्णु को खोजा और उनसे मिलकर घोर युद्ध किया। विष्णु तो कपटी है ही, उन्होंने धोखा देकर उन्हें मार डाला। फिर आपके पिता प्रहलाद के पुत्र विरोचन ही किसी महात्मा और किस दानी से कम थे जिन्होंने ब्राह्मण वेशधारी देवताओं के मांगने पर अपनी समस्त आयु को ही अर्पण कर दिया। आप भी तो उन्हीं धर्मानुयायी गृहस्थ ब्राह्मणों और अपने उच्च कीर्ति वाले वीर पूर्वजों के कुल के एक तेजस्वी राजा हैं। फिर आप अपने याचकों के मनोरथ मनोरथ को क्यों न पूर्ण करेंगे? तो हे दैत्येंद्र, मैं भी आपसे थोड़ी सी पृथ्वी ही माँगता हूँ जो मेरे पैरों द्वारा नपी हुई मात्र तीन पग हो। हे राजन, यद्यपि आप तीनों लोकों के स्वामी हैं और बड़े दाता है, तथापि मैं आपसे और कुछ अधिक नहीं माँगता, क्योंकि जो विद्वान हो उसे अपने प्रयोजन भर ही दान ग्रहण करना चाहिए। अधिक दान लेने से वह पाप का भागी होता है। श्री सुखदेव जी कहते हैं कि हे परीक्षित, जब ब्रह्मचारी रूप वामन जी ने ऐसा कहा, तब राजा बलि कहने लगे कि हे ब्राह्मण पुत्र, तुम्हारे वाक्यों में अपूर्व विद्वता भरी हुई है। यद्यपि तुम बालक हो तथा तथापि तुम्हारी बुद्धि बालकों के समान नहीं है। बड़ा आश्चर्य है कि तुम अपने स्वार्थ को कुछ नहीं समझते हो। मैं तुम्हारी बुद्धि को क्या कहूँ? तुम उस त्रिलोक के स्वामी को अपने शब्दों से परम प्रसन्न करने करके भी केवल तीन पग पृथ्वी ही मांगते हो। हे ब्राह्मण, इसमें क्या है? मैं तो तुम्हें एक द्वीप दे सकता हूँ, क्योंकि मैं यह नहीं चाहता कि जो पुरुष कोई याचना करके याचना करने एक बार मेरे पास आ जाए, वह फिर कभी कुछ मांगने आवे, मैं उस याचक को अयाचक बना देता हूँ। हे ब्राह्मण, तुम अपनी जीविका के लिए पर्याप्त पृथ्वी मुझसे मांग लो। इस पर वामन भगवान ने कहा कि हे राजन, भोगों से कभी तृप्ति नहीं होती। संसार के जितने भी भोग पदार्थ है, यदि वे सब एक जगह मिल जाए, तब भी अजितेंद्रिय पुरुषों को तृप्ति नहीं प्राप्त होगी। फिर तीन पग पृथ्वी तो उसके निकट क्या है? नौ वर्ष वाले आपके द्वार को भी पाकर तृप्त नहीं होगा, और फिर वह नौ खंड सहित सात द्वीपों के पाने की इच्छा में व्याकुल रहेगा। हमने सुना है कि गए पृथु इत्यादि राजा सातों द्वीप के स्वामी थे, किंतु जब तक उन्हें धन और काम की चाह बनी रही, तब तक उनकी तृष्णा का अंत नहीं हुआ। सच्चा संतोषी तो ही है जो दैववश प्राप्त हुए धन से ही संतुष्ट रहता है। इसके विपरीत अजितेंद्रिय पुरुष को चाहे उसे तीनों लोक की संपदा क्यों न मिल जाए, उसका चित्त संतुष्ट नहीं होगा और धन तथा काम में असंतुष्ट रहना ही पुरुष को आगमन आवागमन के फंदे में डालने का कारण है और भाग्य बस मिले हुए धन में संतो संतोष करना ही मुक्ति का हेतु माना गया है। वही ब्राह्मण वही ब्राह्मण है जो संतोषी है। असंतुष्ट ब्राह्मण नष्ट हो जाता है। उससे मैं आपको दान देने वालों में श्रेष्ठ जानकर भी आपसे केवल तीन पग ही पृथ्वी माँगता हूँ। इतना से ही मेरा काम चल जाएगा। धन प्रयोजन भर ही चाहिए। श्री सुखदेव जी कहते हैं कि जब बामन जी ने यह कहा, कहा तब इंद्र पद पर आरूढ़ रा, राजा बलि हंसने लगे और बोले, अच्छा तुम्हारी इच्छा तो तुम्हें जितनी आवश्यकता हो उतनी पृथ्वी ले लो। ऐसा कहकर वामन भगवान को पृथ्वी दान देने के लिए बलि ने अपने जल का कमंडलू उठाया। शुक्राचार्य वहां ही उपस्थित थे।
उन्होंने विष्णु जी की सब बातें ज्ञात थी। उन्होंने अपने शिष्य बलि से कहा कि हे विरोचन के पुत्र बलि, तुम नहीं जानते कि ये कौन है। ये साक्षात अविनाशी विष्णु है। इन्होंने देवताओं का कार्य सिद्ध करने के लिए कश्यप जी के द्वारा अदिति के गर्भ से जन्म लिया है। तुम अपने भविष्य के अनर्थ को न जानकर जो इन्हें देना चाहते हो, यह अच्छा नहीं है। तुम्हारा यह कार्य दैत्य वंश के लिए अत्यंत ही नीति विरुद्ध और अहितकारी है। यह विष्णु ही कपट से ब्रह्मचारी बनकर तुम्हारे स्थान, तुम्हारे ऐश्वर्य और तुम्हारी लक्ष्मी, तेज, यश और तुम्हारी विद्या को छीनकर इंद्र को दे देंगे। हे मूर्ख, ये विष्णु अपने तीन ही पगों में तीनों लोकों को नाप लेंगे, फिर तू कहीं भी रहने के योग्य न रहेगा। जब सब कुछ विष्णु ही ले लेवेंगे तब तू कहाँ रहेगा? अपने शरीर का निर्वाह कैसे करेगा? ये अपने एक पैर से ही पृथ्वी को, दूसरे से स्वर्ग को और अपने बहुत बड़े शरीर से आकाश को नाप लेंगे। फिर तू इनके तीसरे पैर के लिए पृथ्वी कहाँ से देगा? परंतु जो हो, अब तो मुझे ऐसा जान पड़ता है कि यह कहकर न देने वाले तुझको नरक में जाना पड़ेगा, क्योंकि तूने देना पहले स्वीकार कर लिया है और स्वीकार किया हुआ दान न देने से जजमान को नरक में जाना पड़ता है। और अपनी जीविका को मिटाकर दान करना मूर्खता है, क्योंकि जीविका से ही तो चित्त स्थिर रहता है और जब तक वह नहीं रहेगी तब तक चित्त में शांति कहाँ, संतोष कहाँ। ऐसा दानी तो कोई, ऐसा दानी न तो कोई यज्ञ कर सकता है और न कोई वैदिक कर्म ही कर पाता है। हे दैतेंद्र, प्रत्येक गृहस्थ का यह धर्म होता है कि वह अपनी जीविका से अपने धर्म, यश, अर्थ, काम और अपने कुटुंबियों के व्यय के लिए इन उचित पांच भागों में विभक्त कर देवे और प्रत्येक भागों भागों को यथासाध्य समय समय पर पूरा किया करें, तभी उसे इस लोक तथा परलोक में सुख मिलता है। हे श्रेष्ठ दैत्य, सत्य और असत्य का विवेचन बड़ा कठिन है। हाँ, कह देना ही सत्य है और नहीं करना ही असत्य है। अर्थात जो वास्तविक देना है उसको स्वीकार कर लेना ही सत्य है और उसे अस्वीकृत करना ही झूठ है। सत्य ही देह रूपी वृक्ष का फूल और फल है। तब जब देह रूपी वृक्ष ही न रहेगा तो सत्य रूप फूल और फल किसमें लगेगा? इस कारण झूठ इस देह की जड़ है, असत्य देह की रक्षा है। जैसे जड़ को उखाड़ देने से वृक्ष गिर पड़ता है, वैसे ही जिसका झूठ बोलना बंद हो जाएगा उसका देह शीघ्र ही गिर जाएगा, इसमें कोई संदेह नहीं। तुम्हारे जैसे दैत्य के लिए सत्य पर ही दृढ़ रहना हानिकारक है। फिर जो सदैव अपना सर्व निछावर ही करता रहता है वह अपने लिए भोगों की सामग्री इकट्ठा नहीं कर पाता है, और जो नहीं का, कहता रहता है वह औरों की भी संपत्ति को अपने पास खींच लाता है। परंतु इसका यह प्रयोजन नहीं कि सदैव नहीं ही करता रहे, क्योंकि जो सदैव नहीं का नहीं कहता नहीं कहता के समान है।
क्योंकि जो सदैव नहीं कहता रहता है उसकी कीर्ति नष्ट हो जाती है और वह जीता हुआ भी मुर्दे के समान है। फिर कहीं सत्य में भी दोष है और असत्य में भी गुण है, ऐसा नीति का वचन है। कहा जाता है कि जहाँ निर्वाह में बाधा आती हो वहाँ झूठ बोलने में दोष नहीं है। स्त्रियों को बस करने में, हंसी दिलग्गी में, विवाह में, वर की प्रशंसा करने में, जीविका उपार्जन में, प्राण पर संकट आने में और गौ ब्राह्मण के हित और हिंसा में, किसी की हिंसा हो रही हो उस समय झूठ बोलना पाप नहीं है। तो बोलो जय श्री हरि विष्णु।